साधर पढ़ाम, आपके अपने चैनल इंफोनी कॉर्णनर में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन है आज के वीडियो में भारती राज व्यवस्था के क्रम को ही आगे बढ़ाते हैं और इस व्यवस्था के क्रम में हम पढ़ रहे थे जो महतुपूर्ण अधिनियम थे या जो अधिनियम के अंतरगर भारत की जो एतिहासिक प्रश्ट भूनी है सम्मिधान के संदर्व में हम उसके विशय में बात कर रहे थे लास्ट वीडियो में हमने पढ़ाता 1786 का अधिनियम पढ़ाता 93 का पढ़ाता 1813 का और 1833 का पढ़ाता आज के वीडियो में उसी क्रम को आगे पढ़ाते हैं और हम बात करेंगे 1853 के अधिनियम के 1853 का अधिनियम जो है उसमें एक बहुती महतुपूर्ण एक प्रावधान था उस प्रावधान के अनुसार जो विधाई उद्देशे हैं उन विधाई उद्देश्यों के लिए गवर्नर जनरल की जो परिशद है जो कारेकारी परिशद है उस कारेकारी परिशद को यहां पर विस्तार दे दिया गया था यानि कि उसमें थोड़ी से सदस्यों की संख्या में वृद्धी कर दी गई थी इस प्रावधान से जो परिशद है परिशद में एंगलो इंडियन हाउस ओफ एंगलो इंडियन हाउस ओफ कॉमन्स का यहाँ पर रूप ले लिया था जो यह कारेकारी परिशद थी इसने तो यह कुछ ऐसे प्रावधान थे तो यह ध्यान में रखने वाली बात है यहाँ पर अब बात कर ले अगर कि जो 1853 का जो अधिनियम है उसके अंतरगत क्या क्या मह तो पूर्ण प्रावधान थे यह अधिनियम में क्या था तो अधिनियम में कानून सदसे जो था कानून सदसे को परिशद का पूर्ण सदसे यहाँ पर बना दिया गया था क्योंकि पहले इसे पूर्ण सदसे नहीं कहा गया था क्योंकि इसे मत देने का अधिकार नहीं था पैटकों में आ सकता था लेकिन यहां पर अभी सधी नियम के द्वारा क्या किया गया जो कानून सदसे को बाद में एंटर किया गया था कारेकारी परिशद में उसमें इसे अपून सदसे का एक अधिकार दे दिया था यहां पर इस्थापित कर दिया था जो प्रांतों में कें परिशद में एक प्रतिनिदी भीजने की यहां पर विवस्था किई गई थी और यहां किसी प्रांते से संबंधित अगर किसी भी विशह पर विचार करने की बात होती थी तो विचार तब तक नहीं होता था जब तक कि उस प्रांते से संबंधित प्रतीनिती वहां पर उपस्तित ना हो यदि प्रांते से संबंधित प्रतीनिती की अनुपस्तिती है तो वहां पर प्रांते से संबंधित विचार नहीं किया जा सकता था इसलिए यहाँ पर प्रतिनी भी बेज़े जाता था ताकि वो उस्विशे के बारे में जितनी महतोपोन जानकारिया है वो वहाँ पर दे सके अग जो व्यवस्थापिका है व्यवस्थापिका में सदस्यों की कुल संख्या कर दी गई थी बारा व्यवस्थापिका में कुल सदसे संख्या हो गई थी यहाँ पर 12 जिनमें एक होता था गवर्नर जनरल जो की मैं तो पूर्न था ही गवर्नर जनरल और एक यहाँ पर होता था सेनापती जिसे मुख्य सेनापती कहा जाता था और यहां पर होता था कारेकारी परिशद के 4 सदसे ये भी इसमें शामिल होते थे व्यवस्थापी का में और व्यवस्था संबंधी 6 सदसे चे सदस्य थे ग्यवस्थासंबंधी जीनमेंसे जो चार सदसय होते थे वो प्रांत्य के अपर नयाईधीश को भी इसमें शामिल किया जाता था यानि कि ये 6 सदस्य बटे हुए थे, 4 तो थे प्रांतों से संबंदित, एक था मुख्य ने आए धीश और एक अपर ने आए धीश, तो ये 6 सदस्य इन सब को मिलाकर होते थे, कुल 6 सदस्य जो व्यवस्था से संबंदित थे, तो ये व्यवस्थापी का कि जो सदस्य संख्या कर दी गई थी इन सब को मिला का multiple इवर्टन की व्योस्था कि गई थी इस गवर्णर की जो नियूप्ति की गई थी जिसे बाद में आ कि बंगाल के लिए कि अलग से लेफ्टिनेंट गवर्णर की भी यहाँ पर व्योस्था कर दी गई थी बंगाल में तो यह यहाँ पर महतोपोन है लेफ्टिनेंट गवर्नर की जो वेवस्था की गई थी बंगाल प्रेसिडेंसी में किस अधिनियम के द्वारा की गई थी तो 1853 की अधिनियम के द्वारा यह वेवस्था यहाँ पर की गई थी अगला जो महतोपोन य भारती की जा सके अब इस अधिनियम में कमपनी को एक बार फिर एक अधिकार पत्र मिल गया था कि कमपनी भारती इलाकों पर ब्रिटिश समराट और उसके अधिकारियों की ओर से तब तक शासन कर सकेगी जब तक कि अन्यकोई व्यवस्था यहां पर नहीं कर दी जाती है तो दूसरे शब्दों में कह दें अगर कि कमपनी एक बार फिर अधिकार पत्र प्राप्ते करने में यहां पर सफल हो गई थी जो भारती इलाके होते थे भारती इलाकों में जो भी एक उसके अधिकारियों की ओर से तब तक शासन हो सकता था जब तक कि अन्यकोई व्यवस्था ना हो जाए ब्रेटिश सम्राट या उसके अधिकारियों की तरफ से तब तक शासन यहां कमपनी कर सकती थी भारती संदर्व में अगर हम बात करें तो ते तो 1853 के अधिनियम के अंतरगर जो महत्वकून बाती थी वो अब बात करते हैं 1858 का भारत शासन अधिनियम के विशय में भारत शासन अधिनियम जो था भारत शासन अधिनियम देखे भारत शासन अधिनियम की हम बात करते हैं तो 1858 का ही जो भारत शासन अधिनियम में बहुत जादा महत्वपून है क्यों महत्वपून है क्योंकि 1857 में ह स्वतंत्रता के लिए जो विद्रोह हुआ था यानि कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो हुआ था अब उसके बाद क्या होता है ब्रिटिश संसद ने एक अधिनियम पारित किया इसी अधिनियम को 1858 के तौर पर जाना जाता है जो 1857 का जब विद्रोह हुआ था या स्वतंत्रता संग्राम जो हुआ था 1857 का इस स्वतंत्रता संग्राम ने ऐसी नीतियों को उजागर कर दिया था जिससे संसत को उन्हें हटाने का एक बहानना मिल गया था किन लोगों को जो कमपनी है उसको क्योंकि 1857 का स्वतंत्रता संग्राम एक तरीके का इंडिकेशन था कमपनी की नीतियों का यानि कि इस संग्राम ने कमपनी की नीतियों को उजागर कर दिया और इस संग्राम की वजह से संसद को उसे हटाने के लिए यहां एक बहानना मिल गया यानि की कम्पनी को हटाना चाह रहे थे लेकिन ये एक ऐसा कौज हो गया है जिसकी वजह से वह अब उससे हटा सकते थे अब क्या होता है 1857 के विद्रोह के साथ ही मतलब दो और महतुपोर्ण घटनाई यहां पर घटित होती हैं क्या घटित होती है ऐसा कहा जाता है यह पहला जन संगर्ष्ट था जो इतने बड़े पैमाने पर हुआ और बिटेश शासन के अगेंस्ट हुआ था ठीक है हाला कि हमने पाइका विद्रोह के विशय में भी पढ़ा है 1817 का लेकिन जो फिलाल किताबों में मेंशन है क्योंकि वो अभी तक मेंशन नहीं हुआ है बुक्स में तो यहां पर हम इसी की बात करें ने फिर 1857 की जो बिटेश शासन के खिलाफ विद्रोह हुआ था व लेकिन शुरुआब तो हुई इस बिद्रोह को कुचलने के लिए जो ब्रिटिश संसद नहीं जो सारी शासन की बागडोर है वो शासन की बागडोर East India Company से छीन लेती है और वह शासन की बागडोर यहां पर चले जाती है ब्रिटिश संसद के पास अब जो भी यहां पर काम ह होना है वो ब्रिटिश संसद के अनुसार यहां पर हो ना है अब जब यहां पर East India Company से चला गया है तो जो हमारा वर्थमान सम्विधान है उस वर्थमान सम्विधान के निर्मान की प्रक्रीया की एक तरीके से कह सकते हैं यह एतिहासिक यह हिस्टोरिक स्टार्टिंग थी तो जिसकी पहली कड़ी के रूप में ब्रिटिश संसद ने भारत शासन अधीनियम 1858 यहां पर पारित किया अब क्या हुआ इसमें समराट के नियंदरन का प्रमुख स्थान था और प्रश्यासन में जनता को यहां पर कोई इस्थान नहीं दिय जैसा कि पहले हमने पढ़ा था कि आर्थिक और धार में इस तरके का ध्यान में रखकर तब कानून की बनाए जाए और उसके बाद उनका पालन किया जाए तो यहां पर जनता को इग्नोर किया गया था इस अधीनियम के द्वारा इस अधीनियम में जो समराट की शक्तियों क प्रियोग कर सकता था तो वो केवल कर सकता था भारत सचिव भारत सचिव के द्वारा 15 सदस्यों की एक परिशद भी यहां पर साहयता करती थी यहां पर उसके भारत सचिव के साथ होते थे 15 सदस्यों यह सम मिलके यहां पर काम करते थे जो भी समराट है उसकी जितनी भी नि आंग्लेंड के व्यक्तियों से मिलकार एक एसी परिशद बनाई जो ये परिशद बनती थी, जिसमें से कुछ समराट द्वारा मनुनीत होते थे, या समराट के द्वारा जिनको सजेस्ट किया जाता था, और कुछ East India Company के निदेशकों के परतीनिधिय होते थे, तो ये जो सदस करके, दो दरीके के व्यक्तियों को इसके अंदर शामिल किया जाता था एक तो समराट के द्वारा जिने मनोनीत किया जाता था या जिनके नाम सजिस्ट किए जाते थे और कुछ ऐसे सथस्वे होते थे जिनको East India कमपनी के निदेशुकों के प्रती निधी होते थे उनको इसमें शामिल किया जाता था अब भारत सचे जो उत्तरदाई होता था वो उत्तरदाई होता था ब्रिटिश संसद के प्रती गवर्नर जनरल के माध्यम से भारत का शासन करता था और इसका संपूर्ण उत्तरदाई तो होता था ब्रिटिश संसद के प्रती और गवर्नर जनरल कारेकारी परिशद की सहायता करता था जैसा कि अभी तक उसका काम रहा वैसा ही काम इस अधिनियम के अंतरगत भी उसका रखा गया और इस परिशद में सरकार के उच्छ अधिकारी भी होते थे। अहां पर इस अधिनियम के द्वारा जो पूरे राज्य छेत्र थे प्रांतों में बाटा गया और हर के लिए जो टौप मोस्त रखा जाता था एक गवर्नर या लेटिनेंट गवर्नर रखा जाता था और इनकी सहायता के लिए यहां पर बना धी जाती थी परिशद गवर्नर या Lieutenant गवर्नर रग दिया लाता था और यहां पर मना दी जाती थी परिशद या कारेकारी परिशद जिसे हम कहते हैं वहीं यहां पर क्या करता था प्रशासन कंट्रोलिंग का काम करता था अब क्या होता है भारत सरकार के जितने अधिकार है सिविल है चाहे सहनिक है चाहे कारेपाल की रूप में मान लीजे या विधाई मान लीजे गवर्नर जनरल है ये सारे के सारे गवर्नर जनरल में ही नहीत थे जो की भारत सचिव के प्रती उत्तरदाई होता था भारत सचिव क या जो भी है जितने भी चीजे होती थी वो गवर्नर जनरल में ही यहाँ पर कंक्लूड कर दिया यानि कि इसको एक तरीके का अधिकार यहाँ पर दे दिया जब इसके जवाब देही का प्रशनोत था तो इसकी जवाब देही बनती थी यहाँ पर भारत सचिव के प्रती अब अगर हम फिर से क्रम को आगे बढ़ाएं और हम इसे समझनी की कोशिश करें भारत का जो भारत शासन अधिनियम 1858 है उसको तो भारत में एक केंद्रीकरत शासन प्रणाली की शुरुवात हो गई थी इस अधिनियम के द्वारा यह इंपोर्टेंट है यहाँ पर केंद्रीकर बंगा और यह बंबई या और प्रांतों के लिए भी ले ले लें जहां पर कानूनों की आविशक्ता होती थी तो वो कानून आते थे इंडिया काउंसिल के द्वारा बनाए हुए और यह इंडिया काउंसिल कहां होती थी लंदन में तो यह लंदन में इस्थित इंडिया का बीके से यहाँ से इग्नोर करना शुरू कर दिया था क्योंकि जो इंडिया काुंसिल होती थी वो इंडिया काुंसिल के जितने सदस्य थे अंग्रेज अब लंदन में चिर्टी तो जाहिर सीवाथ है सारे के सारे सदस्य यहाँ पर क्या होते थे अंग्रेज उपूते थे तो भारत के गवर्णर जनरल की जिसे केनिंग की बात करें वो खुद जो इस तरीके की व्यवस्था थी कि इसमें भारतियों को शामिल ना किया जाए या उनके योगदान को ध्यान में न रखा जाए जो गवर्णर जनरल लॉड केनिंग थे वो भी व्यवस्था से सैटिसफाई नहीं थे वो इस चीज़ के लिए कहते थे कि नहीं भारतियों को भी इसमें शामिल किया जाना चाहिए फिर इसके बाद क्या होता है एक और नया एक्ट आता है वो नया एक्ट आता है 1861 का तो भारती परिषद अधिनियम जिसे बोला जाता है 18 1861 का भारतिय परिशद अधीनियम तो ये भारतिय परिशद अधीनियम की एक प्रिष्ट भूमी थी की कैसे इंडिया कौंसिल यहां पर निर्मित होती है वो अगले वीडियो में हम जानेंगे भारतिय परिशद अधीनियम के विशय में और हला कि जब 1861 का यह जो अधीनियम इसके बाद थोड़े थोड़े समय पर बहुत सारे अधीनियम आये जैसे 65 का था 69, 73 और 76 की तो कई अधीनियम यहाँ पर आते हैं वो बहुत जादा महतुपूर्ण नहीं है जो उनसे संबंदित कोई एकात बिंदू होगा वो डिसकस कर लेंगे लेकिन 1909 के अधीनियम को हम इची रूप से पढ़ेंगे जो मौरले मिंटो सुधार अधीनियम था फिलाल आज के वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में 1861 का भारत परिशत अधीनियम पढ़ेंगे आप लगातार साथ बने रहिएगा यह जो सेक्शन चल रहा है इंपॉर्टेंट सेक्शन चल रहा अगली वीडियो में आप से जल्दी मिलेंगे तब तक के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवार।